अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके लिए एक और एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ और ये अपॉर्चुनिटी आई है INFOSYS की तरफ से। INFOSYS की बल्क हायरिंग फिर से स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर ही हायर कर रहे हैं फ्रेशर्स और स्टूडेंट्स। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप इंडिया के किसी भी कोने से अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, एलिजिबिलिटी समझिए, किस तरह अप्लाई करना है ये समझिए, फिर अप्लाई कीजिए। अगर आपको कुछ भी डाउट है रिलेटेड टू INFOSYS, INFOSYS में कितने राउंड्स ऑफ इंटरव्यू होते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछते हैं अप्लाई करने के बाद, कितने दिन में रिस्पांस आता है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के फर्स्ट comment में मैंने INFOSYS का डिस्कशन ग्रुप का लिंक दिया है। आप वो ग्रुप ज्वाइन कर कर अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो, देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। INFOSYS की Mass Hiring फिर से स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर हायर कर रहे हैं degree and BTech students, both technical non technical graduates यहाँ पर दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बैचेस की बात करें 2019 से लेकर 22 passed out, salary 3.6 LPA salary per annum, ठीक है। लोकेशन ऑल ओवर इंडिया, यहाँ पर candidate all over India apply कर सकते हैं। यहाँ पर आपका एग्रीगेट 60% या फिर उसके ऊपर होना चाहिए थ्रू आउट योर अकेडमिक, उससे कम है तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपको कोई एक्टिव बैकलॉग है तो आप भी यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपको दो साल के अकेडमिक गैप है तो आप भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपका अकेडमिक गैप दो साल के ऊपर नहीं होना चाहिए, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स इन हैंड होने मैंडेटरी है। वन मोर थिंग, INFOSYS कभी आपसे पैसे नहीं मांगता। अगर कोई आपसे पैसे मांग रहा है INFOSYS के नाम पे तो आप समझ जाना वो फेक है। और INFOSYS हमेशा आपको मेल करता है INFOSYS की डोमेन ईमेल आईडी से, आपको कभी जीमेल, हॉटमेल, रेडिफमेल से आपको मेल नहीं करता। यहाँ पर अप्लाई करने का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जब आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा प्राइवेसी स्टेटमेंट है, आप ये सारा स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद आपको यहाँ पर एग्री पे क्लिक करना है, फिर आपको एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये फॉर्म आएगा। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपको चूज करना है आपका जेंडर मेल और फीमेल, ठीक है। फिर आपको आपका सेकंड ऑप्शन है आपका first name as per your Aadhaar card, last name, primary email address जो आप एड्रेस यूज़ करते हो ईमेल एड्रेस, आपका रीसेंट पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर आपको अपलोड करना है। आप यहाँ पर आपको आपका रीसेंट रेज्यूमे अपलोड करना है पीडीएफ फॉर्मेट में लेस देन टू एमबी। आपका कॉन्टैक्ट नंबर जो आप रेगुलर यूज़ करते हो, अल्टरनेटिव कॉन्टैक्ट नंबर, ये वाला ऑप्शन आप छोड़ भी सकते हो। Date of birth, citizenship India, क्या आपके पास पासपोर्ट है, येस और नो, ठीक है। एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन आपका हाउस नंबर, स्ट्रीट एड्रेस यहाँ पर आप लिख सकते हो। आपका address line two, pin, postal code, state, country, city. ये पेज फिल करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पेज पे क्लिक करना है। इसी तरह आपके सामने दो या तीन पेजेस आएंगे। आपको सारा पेज पढ़ना है, सारे फील्ड्स को आपको सही से पढ़ना है। उसके बाद आपको फिल कर कर अच्छे से यहाँ पर सबमिट करना है। अगर ये वाली रिक्वायरमेंट आपकी प्रोफाइल से मैच करती है देन प्लीज़ अप्लाई कीजिए। आपको कुछ भी डाउट है प्लीज़ comment below एंड आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर। अल्लाह हाफिज़।